हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है सिंगल पॉइंट पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको एप्लीकेशंस के बारे में बताएंगे जो आपके पास होने चाहिए अगर आप एक YouTube creator हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक यूट्यूबर को ज़रूरत होता है कैमरे का, किसी भी वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए। जैसे कि आपके मोबाइल में पहले से ही बिल्ट इन कैमरा होता है। अगर आपके कैमरे क्वालिटी अच्छी है तब पर भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके कैमरे क्वालिटी अच्छी नहीं है तो आपको इसे यूज़ करना चाहिए। हम आपको दो एप्लीकेशंस के नाम सजेस्ट करेंगे जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। पहला है ProCam X और दूसरे का नाम है OpenCamera. तो दोस्तों, वीडियो तो आपने रिकॉर्ड कर लिया, अब आप इसे एडिट कैसे करेंगे? तो दोस्तों, आपको आपके वीडियो को एडिट करने के लिए यह application यूज़ करने चाहिए। पहला है काइन मास्टर, दूसरा है फिल्मोरा गो और तीसरा है अलाइट मोशन। अब आपका वीडियो भी एडिट हो गया, अब आपको इसे यूट्यूब पर अपलोड कर देना है। अपलोड करने से पहले आपको एक और चीज़ बनानी होती है जो है थंबनेल। थंबनेल बनाने के लिए आप Pixellab नहीं तो कैनवस यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों application का यूज़ करके आप एक प्रोफेशनल थंबनेल बना सकते हैं। Canva ऐप में आपको एडिशनल एडवांटेज ये है कि आपको थंबनेल नहीं बनाने आता तो आप Canva पर जाओ और टाइप करो यूट्यूब थंबनेल। आपको यहाँ बहुत सारे बने बनाए यूट्यूब टेम्पलेट्स मिल जाएंगे जिसे आप एडिट करके अपने वीडियो के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब थंबनेल भी बन गया और हमने वीडियो को भी अपलोड कर दिया। अपलोड होने के बाद आपको आपके वीडियो ने कैसा परफॉर्मेंस किया, कितने व्यूज़ मिले, कितने वीडियो पर कितने लोगों ने चैनल को SUBSCRIBE किया, कहाँ से व्यूज़ आ रहे हैं, कितने से कितने एज के लोग आपके वीडियो को देख रहे हैं, यह सब जानकारी आपको एक ही application पर मिल जाएगी। इस application का नाम है ytstudio। यह तो आपके पास होना ही चाहिए। अब आते हैं नेक्स्ट application पर जो कि है vidlq, जो कि एक बहुत ही यूज़फुल application है। इसकी मदद से वीडियो के टॉपिक ढूंढना बड़ा ही आसान हो जाता है। कौन से टॉपिक पर आपको वीडियो बनाना चाहिए और कौन से टॉपिक पर आपको वीडियो नहीं बनाना चाहिए, इसकी मदद से बहुत ही आसानी से आप टॉपिक डिसाइड कर सकते हैं। इससे आपको पता चल जाएगा कि जिस टॉपिक पर आप वीडियो बनाने जा रहे हैं उस टॉपिक पर कंपटीशन कितना है, कितने लोग इस टॉपिक पर सर्च कर रहे हैं और कितने लोग नहीं, जिससे आप डिसाइड कर सकते हैं किस टॉपिक पर वीडियो बनाना है और किस पर नहीं। तो दोस्तों, लास्ट application नहीं एक वेबसाइट है जिस पे आप अपने इमेज के बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं।
तो वेबसाइट का नाम है Remove Bg. इस वेबसाइट पे आपको जस्ट जाना है और अपने इमेज को अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद ये ऑटोमेटिक आपके बैकग्राउंड को रिमूव कर देगा। और इसमें एडिशनल फीचर्स है कि आप अपने बैकग्राउंड को कितना रिमूव करना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से भी एडिट कर सकते हैं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए और आप चैनल पे न्यू हैं तो SUBSCRIBE कीजिए और दोस्तों अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिलेगा ऐसे ही वीडियोस बनाने का। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू।